नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel GS by Niraj sir में। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूं स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी तैयारी में व्यस्त होंगे। बेटा आज की जो क्लास है ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास है और TGT PGT Art के लिए है। आप जानते हैं वैकेंसी आ ही चुकी है, 148 पदों पे है। हालांकि ये वैकेंसी बढ़ सकती है, उम्मीद है कि बढ़ जाए। नई शिक्षक भर्ती है, एकदम फ्रेश भर्ती होगी बेटा, तो आप लोग अपनी तैयारी जुड़े हुए होंगे, कर रहे होंगे, ईमानदारी के साथ कर रहे होंगे। हमें उम्मीद है कि इससे पहले 70 टेस्ट पेपर हो चुके हैं, आप लोग सभी टेस्ट पेपर दे चुके होंगे। कल रात को हमने सभी का अलग अलग प्लेलिस्ट बना दिया है, तो आप लोग प्लेलिस्ट ज़रूर फॉलो कर रहे हैं। उसमें हमने टेस्ट पेपर का अलग बनाया है, टेस्ट पेपर का प्लेलिस्ट अलग है बेटा। जो सेकंड बैच का ये टेस्ट पेपर हो रहा है, सेकंड बैच का अलग है। फर्स्ट बैच का टेस्ट पेपर कंप्लीट हो चुका है 1 से 90 तक, तो उसे हमने अलग बना दिया है। साथ ही हम हस्तलिखित मॉडल पेपर करवा रहे हैं। हस्तलिखित मॉडल पेपर का भी 1 से 20 तक का अलग टेस्ट पेपर बना दिया गया है, प्लेलिस्ट बनी हुई है, यूट्यूब पे देख लीजिएगा। साथ में हमने प्रैक्टिस पेपर कराने को कहा है 1 से 75 तक, उसका अलग हमने बना दिया है, उसका प्लेलिस्ट अलग देख लीजिएगा बेटा। साथ में प्रीवियस ईयर पेपर का हमने अलग बना दिया है, मॉडल पेपर अलग बना दिया है, टेस्ट पेपर अलग बना दिया है, प्रैक्टिस पेपर अलग बना दिया है, मैराथन वाला अलग बना दे रहे हैं। सबका प्लेलिस्ट अलग होगा, जो सेगमेंट देखना होगा उसे फॉलो करिएगा, देखते रहिएगा, ठीक है। बहुत सारे लोगों की डिमांड थी तब जाके इस पर काम हो पाया। कल रात को मैं थोड़ा सा जो है जग करके रात को और जो है ये काम हमने कर दिया। हमने कहा बहुत जो है ज़रूरी है, लोगों के पास नहीं पहुंच रहा है डाटा, तो वो अपना सीक्वेंस वाइज वहां देख लें। पूरा सीक्वेंस से हमने डाला है बेटा, ठीक है, तो उसी सीक्वेंस में आप अपना देख लीजिएगा। हमें उम्मीद है आप लोग सभी टेस्ट पेपर इससे पहले दे चुके होंगे, जो 70 टेस्ट पेपर हुए हैं आप लोग दिए बैठे हैं, आराम से अपना नोट डाउन भी किए हैं। आज टेस्ट पेपर 71 है बेटा। यहाँ भी प्रत्येक टेस्ट की भांति 20 क्वेश्चंस लिए गए हैं। सभी के सभी प्रश्न प्रीवियस ईयर से हैं बेटा। ये खासियत है कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, कोई भी क्वेश्चंस हल्के में नहीं लेना है, ये याद रखना है। आइए देखते हैं, पहला क्वेश्चंस कह रहा है कला एक अभिव्यक्ति है, कला एक अभिव्यक्ति है, यह कथन किसने उल्लेखित है? ऑप्शंस हैं प्लेटो ने कहा, रस्किन ने कहा, क्रोची ने कहा या फिर टॉलस्टॉय का कथन है। तो बेटा कला एक अभिव्यक्ति है जो कथन है ये रस्किन साहब का है। राइट आंसर रस्किन के साथ जाएगा, C is the right answer लगाइएगा। हमें उम्मीद है आप लोगों का ये क्वेश्चन सही गया होगा, क्योंकि प्रीवियस में हमने कई बार ये क्वेश्चन रिपीट करवा रखा है। उम्मीद है ये पेपर में भी आपको मिलेगा। प्रश्न संख्या 2 की बात करते हैं। पूछा गया है पाब्लो पिकासो किस वाद से संबंधित हैं? बेटा बहुत महत्वपूर्ण डाटा है, पाब्लो पिकासो किस वाद से संबंधित हैं? ऑप्शंस में है प्रभाववाद, घनवाद, अभिव्यंजनावाद या फिर दादावाद।
बेटा जो पाब्लो पिकासो का संबंध है ये घनवाद से संबंध है। राइट आंसर सी के साथ लगाइएगा और नोट डाउन कर लीजिएगा। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आने की प्रबल संभावनाएं रखते हैं, इसीलिए क्वेश्चंस को जो है रिपीट कराया जाता है। ऐसा नहीं है कि आपका जो है टाइम व्यर्थ किया जा रहा है, आने की प्रबल संभावनाएं हैं, इसलिए ऐसे क्वेश्चंस को बार बार रिपीट किया जा रहा है। प्रश्न संख्या तीन की बात करते हैं। पूछा गया बेंजाइक कला संबंधित है। बेटा बेंजाइक कला का संबंध किससे है? ऑप्शंस में है बेंजेटाइन कला से, आधुनिक कला से, शास्त्रीय कला से या फिर गोथिक कला से। तो बेटा जैसा इसका नाम है बेंजोटाइन कला, मूल रूप से उसी से इसका संबंध भी हो जाएगा। तो बेंजाइक कला का संबंध बेंजोटाइन कला से है। राइट आंसर ए के साथ बन रहा है। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, बिल्कुल हल्के मत लीजिएगा, सेम टू सेम क्वेश्चन छप चुका है, ठीक है, तो हल्के मत लेना कोई भी क्वेश्चन। प्रश्न संख्या चार की तरफ बढ़ते हैं। पूछा जाता है अरस्तु के अनुसार कला क्या है? बेटा अरस्तु के अनुसार कला क्या है? ऑप्शंस में है अनुकृतियां, प्रमाण, प्रकृति, अभिव्यक्ति। बेटा अरस्तु के अनुसार जो कला मानी जाती है वो अनुकृति मानी जाती है, तो राइट आंसर ए के साथ लगा दीजिएगा, अनुकृति is the right answer. Next प्रश्न संख्या पांच की तरफ बढ़ते हैं। पांच में कहा जाता है रीतिवाद क्या है? बेटा रीतिवाद क्या है? धार्मिक आंदोलन है, शैक्षणिक आंदोलन है, कला आंदोलन है या फिर सांस्कृतिक आंदोलन है। तो रीतिवाद का संबंध किससे है बेटा? तो आप जानते हैं हम लोग कला तैयारी कर रहे हैं तो कला आंदोलन से ही संबंधित होगा। राइट आंसर कला आंदोलन के साथ लगाइएगा, रीतिवाद का संबंध कला आंदोलन से है। B is the right answer. प्रश्न संख्या छह की तरफ बढ़ते हैं। छह में कहा जाता है भारतीय चित्रकला के षडांग का लेखक कौन है? बेटा षडांग को किसने लिखा? ऑप्शंस में है वात्स्यायन, यशोधर पंडित, भरत मुनि या फिर कुमार स्वामी। तो आप जानते हैं जो ये षडांग है बेटा वात्स्यायन के कामसूत्र का जो है टीका है। वात्स्यायन के कामसूत्र का टीका होता है षडांग, काम सूत्र का टीका है काम जो है षडांग। और मूल रूप से षडांग को किसने लिखा है? तो पंडित यशोधर जी ने लिखा है। पंडित यशोधर राइट आंसर बनेंगे। C is the right answer. Yashodhar Pandit ने षडांग की व्याख्या की है। रूप भेदा प्रमाणानि भाव लावण योजनम सदृश वर्णिका भंगम इति चित्र षडांगकम। यह एक सूत्र आपको सब कुछ याद दिला सकता है, चाहे इसे क्रम में लगवाने को कहे या फिर क्वेश्चंस कितना भी जटिल पूछे, आप षडांग के क्वेश्चंस कर ले जाएंगे। बस पंडित यशोधर जी का एक ही श्लोक याद रखना है, रूप भेदा प्रमाणानि भावलावण योजनम सदृश्य वर्णिका भंगम इति चित्र षडांगकम। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न संख्या सात की तरफ बढ़ते हैं। सात में पूछा गया भारतीय चित्रकला के षडांग में अनुपात को किस शब्द से परिभाषित किया गया है? अनुपात को किस शब्द से परिभाषित किया गया है? ऑप्शंस में है सादृश्य, वर्णिका भंग, लावण योजना या फिर प्रमाण। तो बेटा भारतीय चित्रकला के षडांग में अनुपात को मूल रूप से किस शब्द से लिया गया है? प्रमाण के रूप में दर्शाया गया है। राइट आंसर डी के साथ बनेगा, प्रमाण is the right answer. Question छप चुका है बेटा, इसलिए हल्के में नहीं लेना है, आप नोट डाउन जरूर करिएगा, साथ में इसकी प्रैक्टिस जरूर करिएगा बेटा। हम लोग जो हस्तलिखित मॉडल पेपर करेंगे उसमें भी ये क्वेश्चंस मिलेंगे। प्रश्न संख्या आठ की बात करते हैं। आठ में पूछा जाता है प्रागैतिहासिक चित्रों का क्षेत्र मिर्जापुर किस क्षेत्र में आता है बेटा? मिर्जापुर कहाँ पे है? ऑप्शंस में है उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश या फिर बिहार। तो बेटा प्रागैतिहासिक काल का क्षेत्र होता है मिर्जापुर। मिर्जापुर आप जानते हैं उत्तर प्रदेश में स्थित है। राइट आंसर ए के साथ बनेगा। एक प्रसिद्ध जिला है मिर्जापुर और आप जानते हैं मिर्जापुर किस लिए फेमस है। तो बहुत सारे बांध यहाँ पाए जाते हैं, बहुत सारे जो है अयस्क यहाँ पे पाए जाते हैं, बहुत अच्छा क्षेत्र होता है। हमें लग रहा है रक्षा मंत्री जी का ये गृह क्षेत्र माना जाता है। कुछ लोग इसे मानते हैं, कुछ लोग दूसरे डिस्ट्रिक्ट को मानते हैं। फिलहाल है वही बेल्ट, ठीक है, मिर्जापुर का ही बेल्ट आता है। गौतम बुद्ध ने निर्वाण कहाँ प्राप्त किया? क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है। गौतम बुद्ध ने निर्वाण कहाँ प्राप्त किया था? ऑप्शंस में है गया, सारनाथ, कुशीनगर, नालंदा। बेटा गौतम बुद्ध का निर्वाण पूछा जा रहा है। आप जानते हैं कुशीनगर वाले अपना राइट आंसर लगा लिए होंगे तुरंत कि गौतम बुद्ध ने निर्वाण उन्हीं के यहाँ प्राप्त किया है। कुशीनगर राइट आंसर बनेगा, B is the right answer. अगर पूछा जाए सबसे ज्यादा उपदेश कहाँ दिया बेटा, तो इसके लिए श्रावस्ती जिम्मेदार है। श्रावस्ती, श्रावस्ती जिम्मेदार है। ये गोंडा बेल्ट में आता है। आप जानते हैं गोंडा देवी पाटन मंडल का हेड होता है और उसमें एक छोटा सा जिला है श्रावस्ती। हालांकि उसकी साक्षरता थोड़ी सी कम है, थोड़ी सी साक्षरता कम है। बाकी ये नेपाल बॉर्डर से तराई वाले बेल्ट में लगा हुआ बेल्ट होता है। यहाँ पे जो है और सारे सांस्कृतिक केंद्र हैं, अच्छे अच्छे केंद्र हैं, बौद्ध केंद्र बहुत अच्छे पाए जाते हैं, लेकिन मूल रूप से साक्षरता थोड़ी सी कम है। फिलहाल इस पे केंद्र सरकार भी ध्यान दे रही है और राज्य सरकार भी ध्यान दे रही है। बहुत जल्द ये जो है अग्रणी जिलों के रूप में आ जाएगा। आगे कहा जाता है क्वेश्चन नंबर दस, पूछा गया कबीरदास ने निर्वाण कहाँ प्राप्त किया था बेटा? तो आप जानते हैं कबीरदास बहुत जिद्दी प्रवृत्ति के जो है लेखक रहे हैं, बहुत जिद्दी प्रवृत्ति के। सभी लोग कहे कि वाराणसी, गया, सारनाथ, मगहर, कबीरदास ने निर्वाण कहाँ प्राप्त किया बेटा? ये जिंदगी भर रहे वाराणसी में, लेकिन लास्ट में मरने के टाइम पे लोग कहावत उस टाइम कहा करते थे कि जो मगहर में मरेगा वो जो है स्वर्ग नहीं नरक में जाएगा। कबीरदास ने कहा हमें नरक ही पसंद है, हम मगहर में ही मरेंगे। पूरा जीवन वाराणसी में रहे, लास्ट टर्म जब मरने का समय आया तब ये मगहर चले आए। तो राइट आंसर डी के साथ लगाइएगा, Maghar is the right answer. प्रश्न संख्या ग्यारह की तरफ बढ़ते हैं। ग्यारह में पूछा जाता है अशोक स्तंभ किससे बने थे? ऑप्शंस में है Chunar sandstone, red sandstone, black stones या फिर ग्रेनाइट स्टोन। बड़ा अशोक स्तंभ को पूछा गया है। अशोक स्तंभ चुनार सैंडस्टोन से बना हुआ स्तंभ है। राइट आंसर ए के साथ लगा लीजिएगा, A is the right answer. Next प्रश्न संख्या बारह की बात करते हैं। बारह में पूछा जाता है मूर्तिकला की उस शैली को क्या कहते हैं जो ग्रीक रोमन कला से प्रभावित रही है? ग्रीक रोमन कला से प्रभावित रही है। ऑप्शंस में है मथुरा, गांधार, भरहूत या फिर मौर्य कालीन। तो मूर्तिकला की वह शैली कौन सी है बेटा जो ग्रीक रोमन कला से प्रभावित रही है? तो वह शैली गांधार कला शैली कहलाती है। राइट आंसर सी के साथ लगा दिया गया, गांधार कला शैली is the right answer, यानी कुल मिलाकर के C is the right answer. Next प्रश्न संख्या तेरह की बात करते हैं। तेरह में पूछा जाता है, निफ्ट शैक्षणिक केंद्र किस क्षेत्र में कार्य कर रहा है? निफ्ट शैक्षणिक केंद्र का संबंध किस क्षेत्र से है बेटा? ऑप्शंस में है ललित कला प्रशिक्षण, फैशन तकनीकी, हस्त कौशल या फिर सिरेमिक। तो बेटा जो नेफ्ट शैक्षणिक कला केंद्र है उसका संबंध फैशन तकनीकी से है। राइट आंसर सी के साथ लगाइएगा। क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर का है बेटा, छप चुका है, हो सकता क्वेश्चंस घुमा दिया जाए, तो आपको भी जो है देखने की ज़रूरत है क्वेश्चंस कहाँ कहाँ से पूछे जा सकते हैं, उसे ध्यान देने की ज़रूरत है। फिलहाल हम तो आपको करवा ही रहे हैं। प्रश्न संख्या चौदह की बात करते हैं। पूछा गया भारत भवन संग्रहालय कहाँ स्थित है? बेटा भारत भवन शब्द है, भारत कला भवन नहीं पूछा गया, भारत भवन पूछा गया। ऑप्शंस में है वाराणसी, शांति निकेतन, इलाहाबाद, भोपाल। तो बेटा भारत भवन संग्रहालय मूल रूप से कहाँ पे है? तो आप जानते हैं भोपाल में है। अगर भारत कला भवन शब्द जुड़ जाता तो कला के लिए वाराणसी जिम्मेदार हो जाता, जबकि भारत भवन पूछा गया है तो राइट आंसर भोपाल के साथ जाएगा। D is the right answer बन रहा है। प्रश्न संख्या पंद्रह की तरफ बढ़ते हैं। पंद्रह में पूछा जाता है सदृश्य का अर्थ है, सदृश्य का अर्थ है समाविष्ट, चित्रांकित, सहायता या फिर आकृतियों में समानता। तो बेटा जो सदृश्य का अर्थ होता है वो आकृतियों में समानता के साथ होता है। राइट आंसर डी के साथ बनेगा, आकृतियों में समानता इज द राइट आंसर, यानी D is the right answer. Next प्रश्न संख्या 16 की बात करते हैं। 16 में पूछा जाता है रूप चित्र का निर्माण किसने शुरू हुआ है बेटा? तो रूप चित्र का निर्माण किससे शुरू हुआ है? ऑप्शंस में है बाबर, हुमायूं, सॉरी बाबर, जहांगीर, अकबर, शाहजहां। तो रूप चित्रण जिसे हम लोग सभी ही के नाम से जानते हैं, किसके काल में स्टार्ट होता है? तो रूप चित्रण के लिए कई जगह अकबर, कई जगह जो है जहांगीर के रूप में जाना जाता है, लेकिन अगर सभी ही पूछा जाएगा तो अकबर ही राइट आंसर रहेगा, और यहाँ पे सभी ही के रूप में ही पूछा गया है तो अकबर राइट आंसर लगाइएगा बेटा। कई जगह जहांगीर भी राइट आंसर बन रहा है तो उसमें कोई डाउट्स नहीं है, लेकिन इस क्वेश्चन में इसका जो है सेंस अकबर के थ्रू गया है, सभी ही के रूप में पूछा गया है। राइट आंसर अकबर लगा दीजिए, B is the right answer हो जा रहा है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या सत्रह की बात करते हैं। पूछा गया meaning of arts, meaning of arts पुस्तक के लेखक कौन है बेटा? ऑप्शंस में है Roger Fry, B Smith, sir Herbert Read या फिर स्टेला कैम्ब्रिज। तो मीनिंग ऑफ आर्ट जो पुस्तक है बेटा वो मूल रूप से सर हर्बर्ट रीड की है। राइट आंसर बी के साथ लगाइएगा, अच्छी पुस्तक मानी जाती है हर्बर्ट रीड की। B is the right answer हो जा रहा है। प्रश्न संख्या 18 की तरफ बढ़ते हैं। 18 में पूछा जाता है नाट्यशास्त्र के प्रेरणता हैं, नाट्यशास्त्र के प्रेरणता हैं। ऑप्शंस में है कालिदास, भरत मुनि, वात्स्यायन या फिर अरस्तु। तो बेटा नाट्यशास्त्र के जो प्रेरणता माने जाते हैं वो भरत मुनि माने जाते हैं। राइट आंसर सी के साथ लगाइएगा, Bharat Muni is the right answer, यानी C is the right answer. Second last question बेटा पूछ रहा है रविंद्रनाथ टैगोर रचित गीतांजलि के चित्रण का कार्य किया है। बेटा गीतांजलि में कुछ कार्य चित्रण में हुए हैं, वो किसने किया है? ऑप्शंस में है नंदलाल बोस, अवनींद्रनाथ ठाकुर, गगनेंद्र नाथ ठाकुर या फिर स्वयं रविंद्रनाथ टैगोर। तो बड़ा कुछ काम जो है, कुछ चित्रण का कार्य जो है गीतांजलि में मास्टर मोसाई ने किया है, जिसे हम लोग नंदलाल बोस के नाम से जानते हैं। तो राइट आंसर ए के साथ लगाइएगा, A is the right answer. Last question पूछ रहा है बेटा, इकहत्तर नंबर टेस्ट का अंतिम क्वेश्चन कह रहा है दसवंत और बसावन किसके दरबारी चित्रकार रहे हैं बेटा? ऑप्शंस में है अकबर, शाहजहां, औरंगजेब, जहांगीर। तो बेटा दसवंत और बसावन मूल रूप से जो दरबारी चित्रकार माने जाते हैं वो अनपढ़ राजा अकबर के माने जाते हैं। राइट आंसर ए के साथ लगाइएगा, A is the right answer. तो कुल मिलाकर के टेस्ट पेपर इकहत्तर कंप्लीट होता है। कितने क्वेश्चंस आपके सही जाते हैं कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। हमें उम्मीद है कि यहाँ से भी आपको कुछ ना कुछ तैयारियां मिल रही होंगी, कुछ ना कुछ हेल्प मिल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए जय हिंद।